Hello everyone, welcome to our channel MP board English medium. So guys, Hindi का पेपर अच्छा जाने के बाद बच्चे मुझे कमेंट्स कर रहे थे कि भैया आप इंग्लिश के पेपर के लिए भी हमें स्ट्रेटेजी बता दीजिए, जैसे आपने हिंदी के लिए बताया था कि क्या क्या आपको पढ़ना है। जैसे कि आप जानते हैं कि बस थोड़ा ही टाइम बच गया आप लोगों के इंग्लिश के पेपर में भी, और जिस बच्चे का हिंदी का पेपर अच्छा गया होगा वो ये उम्मीद कर रहा होगा कि उसका इंग्लिश का पेपर भी अच्छा जाए, और मैं भी यही उम्मीद करता हूँ कि सारे बच्चों का इंग्लिश का पेपर बहुत अच्छा जाना चाहिए। तो मैं आप लोगों को कुछ पॉइंट्स बताने वाला हूँ। इस आज का जो दिन है उसको आप लोगों को इसी पॉइंट्स को फॉलो करना है। अगर इसको करते हो तो मैं आप लोगों को गारंटी देता हूँ जैसा हिंदी में हुआ था वैसे इसमें भी होगा, और आप लोगों का जो मेजर पोर्शन है वो कवर हो जाएगा। और जो छोटी छोटी चीज़ें मैं आप लोगों को बाद में करने बोलता हूँ वो अगर आप छोड़ भी दोगे, बाद में भी कर लोगे, तो आप लोगों की सारी चीज़ें कवर हो जाएगी और आप लोगों का अच्छा स्कोर आएगा। तो देखो क्या करना है, जैसा कि आप लोग जानते हो कि आप लोगों का इंग्लिश का जो एग्जाम है उसमें जो मेजर पोर्शन होता है, जो मेजर जो पार्ट होता है वो चैप्टर्स का होता है, है ना। जो आपके चैप्टर्स होते हैं, ठीक है, जो चैप्टर्स है, स्टोरीज है, पोएम है, वो मेजर पार्ट कैरी कर रहे होते हैं। उसके अलावा हमारा नोटिस, आर्टिकल ये चार चार नंबर के लिए आते हैं, लेटर चार नंबर के लिए, ग्रामर पोर्शन टेन चार नंबर के, सॉरी टेन नंबर के लिए आता है। बट जो सबसे मेजर पोर्शन होता है, सबसे मेजर पोर्शन जहां आपकी कोई हेल्प नहीं कर सकता, वो होते हैं चैप्टर्स। तो चैप्टर्स का मैंने अभी बच्चों से जितना पूछा था पिछली बार जब मैं अभी नेक्स्ट प्रीवियस पेपर में गया था बच्चों से रिव्यूज़ लेने, तो बच्चों का ये कहना था कि भैया जो सैम्पल पेपर है उसमें से भी कुछ रिपीट हुआ है और परीक्षा बोध में से और परीक्षा अध्ययन में से मैक्सिमम आया है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को क्या कहूँगा, ये जो चैप्टर्स है, जैसा आप लोग सोचोगे कि यार भैया चैप्टर्स अभी कहाँ से कर ले हम, इतने जल्दी इतने जल्दी कहाँ से हो जाएंगे चैप्टर्स। तो देखो मैं आप लोगों को सॉल्यूशन बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है और बहुत ज़्यादा चीज़ें आप लोगों को करना भी नहीं है। परीक्षा बोध पकड़ो या परीक्षा अध्ययन पकड़ो और उसके पीछे के जो क्वेश्चन आंसर्स है उनको देख लो। अगर आप लोगों के पास टाइम है, आप लोगों को अगर ऐसा लगता है कि हमने आधी स्टोरीज पढ़ ली आधी नहीं पढ़ी है, तो अभी भी दो दो मिनट के शॉर्ट रिविजन वीडियोस मिल जाएंगे कहीं पे भी, तो एटलीस्ट हर स्टोरी को एक बार देख के चले जाना, ताकि आप लोगों के दिमाग में कुछ तो रहे उसके बारे में। कोई भी मतलब आप लोगों का चैप्टर ऐसा नहीं होना चाहिए जो ब्लैंक है। मान लो आप लोगों को ट्वेंटी चैप्टर्स आने वाले, तो ट्वेंटी चैप्टर्स का एक बार दिमाग में बैकग्राउंड होना चाहिए आप लोगों के लिए। देखो गाइस, आप लोगों को लग रहा होगा कि बहुत ज़्यादा है, बट ट्रस्ट मी, मैं कह रहा हूँ आप लोग कर सकते हो, ठीक है, बहुत ईजिली हो जाएगा, आप कर सकते हो। बस करना क्या है, आप लोगों को फ़ोन उठाना है, उसमें शॉर्ट समरी डालना है। For example the last lesson, the last lesson short summary, जैसे ही आप लोग डालोगे बहुत सारे वीडियोस आ जाएंगे। I don't know कितने अनगिनत वीडियो मिल जाएंगे आप लोगों को। उसमें से जो सबसे छोटा लगेगा आपको वो वीडियो देख लेना। एटलीस्ट आप लोगों को उसके बाद पता तो चल जाएगा कि द लास्ट लेसन जो चैप्टर है हमारा उसमें है क्या। तो ऐसे ही सारे चैप्टर्स को खत्म कर दो एक बार, और फिर उसके क्वेश्चन आंसर्स लगा लो। क्वेश्चन आंसर आप अपने मन से लिख के आना, कोई ज़रूरत नहीं है परीक्षा बोध में परीक्षा अध्ययन में जैसा लिखा है उसको रटने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप क्वेश्चन पढ़ लो, अगर आप लोगों को लिखता लगता है कि इससे रिलेटेड मैं आंसर लिख सकता हूँ, then move on to the next question, next question की प्रैक्टिस करो, है ना। आप लोगों को कोई रट्टा मारने की जरूरत नहीं है कि कहाँ कॉमा है कहाँ फुल स्टॉप है, वर्ड टू वर्ड वैसा लिखना कोई ज़रूरत नहीं, आप अपने मन से लिखो, हंड्रेड परसेंट नंबर मिलेंगे। आप लोगों को क्या करना है, चैप्टर्स पढ़ लेना है। बार बार कह रहा हूँ गाइस, पछताना पड़ जाएगा आखिरी में, क्योंकि आप लोगों को पता है ग्रामर आप लोगों को टिक द करेक्ट के फॉर्म में आते हैं, ठीक है। ये चीज़ें मैं आप लोगों को भी बताऊंगा, है ना। अनसीन पैसेज के आप आंसर्स एक दूसरे से पूछ सकते हो, क्योंकि ये ऐसा है आप इशारों पे भी पूछ सकते हो कि यार इस पहले का क्या है, आप लोगों का आंसर पता चल जाएगा। बट ये तीन नंबर के लिए कोई आंसर आ गया तो उसका क्या पूछोगे किसी से, कोई कैसे बताएगा आप लोगों को, आधे आधे पेज का आंसर होता है, कहाँ से देख के लिखोगे। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये पार्ट आप लोगों को रुला सकता है पेपर में, तो इसको पहले करके रख लेना। फिर उसके बाद बात करें हम अनसीन पैसेज की, तो देखो अनसीन पैसेज अगर आप ऐसे बच्चे हो जो बहुत स्लो लिखते हो, ठीक है, अब मैं आप लोगों को चीटिंग करने के लिए सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ, बट मैं आप लोगों को एक अच्छी चीज़ सजेस्ट कर रहा हूँ। अगर आप बहुत ज़्यादा स्लो लिखते हो ना तो अनसीन पैसेज को छोड़ देना स्टार्टिंग में, ठीक। मैंने पेपर प्रेजेंटेशन में वीडियो बनाया बता बनाया हुआ है, उसको देख लेना। अनसीन पैसेज के क्वेश्चन आप लोगों को वन टू थ्री फोर टेन तक डाल के छोड़ देना है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले जाना है। अनसीन पैसेज जब तक आप लोगों का पेपर खत्म होगा ना, आप लोगों के आजू बाजू में कोई ना कोई तो कर चुका होगा, तो उससे थोड़े बहुत पूछ लेना अगर हो सके पॉसिबल तो। अगर आप लोगों के पास टाइम बचा है तो फटाफट से अनसीन पैसेज आखिरी में पढ़ना, पहले इस पर टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, वरना पेपर निकल जाएगा, पता भी नहीं चलेगा, ठीक। फिर उसके बाद नोटिस आर्टिकल, देखो गाइज मैं नहीं जानता कि मैं आज वीडियो बना पाऊंगा या नहीं बना पाऊंगा। देखो मेरी तो बहुत इच्छा है कि मैं आप लोगों को एक एक चीज़ सिखाऊं, लेटर कैसे लिखना है, नोटिस कैसे लिखना है, आर्टिकल कैसे लिखना है ना, सब कुछ बताऊँ। बट मेरी भी एग्जाम से मुझे नहीं पता कि मैं वीडियोस बना पाऊंगा या नहीं। आप लोगों को यूट्यूब पर बहुत वीडियो मिल जाएगी, इवन शॉर्ट्स एक मिनट के वीडियो में भी आप सीख सकते हो कि लेटर कैसे लिखना है, बहुत ईजी होता है। पहले जो सेंड कर रहा है उसका एड्रेस होता है, फिर टू जिसे आप सेंड कर रहे हो उसका, जैसे आप लोगों ने आपका मेरा एड्रेस जो है मैं वो लिख दूंगा सेंडर्स एड्रेस, फिर उसके बाद टू जैसे मैं प्रिंसिपल को भेज रहा हूँ या फिर पुलिस स्टेशन में to the police station Narela Shankari Bhopal, फिर यहाँ पे रिसीवर्स एड्रेस जो रिसीव करने वाला है, फिर उसके आगे अपने नीचे बॉडी, फिर यूअर्स ओबीडिएंटली, खत्म लेटर। नोटिस में क्या है, नोटिस में जैसे हम नोटिस कैसे लिखते हैं, सिंपल सा होता है, यहाँ पे आपके स्कूल का नाम या जो भी इंस्टीट्यूट में हो आप, यहाँ पे आप लोगों ने डाल दी डेट, यहाँ पे लिख दिया आपका नोटिस वर्ड और ये यहाँ पे टॉपिक, उसके बाद ये बॉडी लिख दी और यहाँ पे आप लोगों की पोस्ट लिख दी कि आप काय के सेक्रेटरी है या क्लास मॉनिटर हो, जो भी हो। बहुत ईजी होता है, बस एक बार आप लोगों को फॉर्मेट आना चाहिए। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा टिपिकल नहीं है, ये थोड़े टाइम में भी आप सीख सकते हो, बट ये चीज़ें जो सबसे ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है इसको अच्छे से करके रख लेना। बाकी इन पे अगर टाइम रहा तो मैं वीडियो बना दूंगा। अगर आप लोगों को इसके अलावा कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं शॉर्ट्स बनाने की कोशिश करूँगा अगर मुझे टाइम मिलता है तो। बाकी I don't know कि आज मैं इसके अलावा दूसरा वीडियो अपलोड कर पाऊंगा या नहीं। तो इसी वीडियो में गाइज अच्छे से बोल रहा हूँ, बार बार बोल रहा हूँ, चैप्टर्स को पढ़ो, स्टोरीज़ को पढ़ो, पोएम को पढ़ो, बहुत सारे शॉर्ट रिवीजन वीडियोस मिल जाएंगे आप लोगों को। अगर नहीं मिलते तो मुझे बताओ, मैं आप लोगों को स्टोरीज प्रोवाइड करूँगा, मैं लिंक शेयर कर दूंगा मैं खुद से, बट पढ़ लो, है ना, ये सारी चीज़ें हो जाएगी। ये बहुत छोटा पार्ट है, बट ये पार्ट अपना पचास साठ नंबर लेके बैठा है, ठीक है। तो आपके अस्सी नंबर में से पचास नंबर ये लेके बैठा है, तो इन पे ज़्यादा ध्यान दो, ठीक है। इसके अलावा कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में कमेंट करो, और कॉन्फिडेंट रहना, हो जाएगा। मैं कह रहा हूँ मेरे बच्चे कर सकते हैं तो हो जाएगा, ठीक है। ऑल द बेस्ट English के पेपर के लिए अगर मैं वीडियो बना पाया तो आप लोगों से अगले वीडियो में ज़रूर मिलूंगा, अगर नहीं मिल पाया तो गाइज ऑल द बेस्ट, मिलते हैं आप लोगों से भोपाल के किसी अगले सेंटर पे। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करना। Thank you for watching this video, मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।